हेलो गाइस, मैं हूं Parmeshwari Paikra. Welcome to my YouTube channel Paikra LLB में आपका स्वागत है। प्लीज़ मेरे वीडियो को देखने के साथ साथ लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आइए हम चर्चा करते हैं memo of appearance और vakalatnama क्या है, दोनों में क्या अंतर है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो वकालत के पेशे में सबसे पहले कोई न्यू केस आता है तो हम सबसे पहले vakalatnama में साइन करवाते हैं या memo of appearance में साइन करवाते हैं। तो सबसे पहले vakalatnama में वादी के हस्ताक्षर होते हैं, उसके बाद एडवोकेट द्वारा हस्ताक्षर किया जाता है। और सीआरपीसी में vakalatnama का कोई जिक्र नहीं है, लेकिन सीपीसी ऑर्डर तीन रूल चार में vakalatnama के फुल डिटेल हैं। उसके अनुसार किसी केस को वकील के थ्रू कोर्ट में केस फाइल करने के लिए वादी को vakalatnama में साइन करना होता है। केस की शुरुआत vakalatnama से ही शुरुआत होती है। vakalatnama वादी और वकील के बीच एक प्रकार की एग्रीमेंट होती है। वादी अपने केस को रिप्रेजेंट करने और केस को डिफेंड करता है। केस की शुरुआत में vakalatnama साइन करते हैं। vakalatnama दो प्रकार की होती है, पहला क्रिमिनल केस और दूसरा सिविल केस। क्रिमिनल केस में शुरू में ही vakalatnama फाइल करना अनिवार्य होता है और सिविल केस में फर्स्ट हियरिंग में vakalatnama पेश कर सकते हैं। एक विशेष बात यह है कि vakalatnama परमानेंट होती है, अर्थात पूरा केस के चलते तक ऑथोराइज्ड होती है। मतलब एक बार vakalatnama साइन कर दिए तो पूरा केस के चलते तक वही vakalatnama में काम चलेगा। दूसरा पॉइंट है memo of appearance. एक फॉर्मेट होता है जो एडवोकेट न्यू क्लाइंट के कहने पर memo of appearance फाइल करते हैं। ये एक एडवोकेट केस हैंडल करने के लिए करते हैं और केस का रिप्रेजेंट करते हैं। वकील memo of appearance में क्लाइंट के फुल इंफॉर्मेशन विथ एड्रेस और अपनी फुल इंफॉर्मेशन एक डेट के लिए एक्सेप्ट करती है। क्यों? क्योंकि क्लाइंट कभी बाहर है, टच में नहीं है, उस स्थिति में ओरल कम्युनिकेशन के आधार पर आप कोर्ट में पेश हो सकते हैं। नेक्स्ट डेट तक क्लाइंट से टच न होने पर एडवोकेट दूसरा memo of appearance file कर सकते हैं और पुराना वाला काम नहीं आएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। इसके लिए आप नया अप्लाई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि memo of appearance temporary nature का होता है, अर्थात सिंगल डेट के लिए वैलिड होता है, परमानेंट नहीं है। जबकि vakalatnama परमानेंट अर्थात पूरा केस के लिए काम आता है और memo of appearance single date के लिए अर्थात टेम्पोररी है, सिंगल टाइम के लिए आप memo of appearance use कर सकते हैं। इस प्रकार vakalatnama और memo of appearance में अंतर है। प्लीज़ मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching. नमस्कार।